हेलो गाइज, वेलकम टू स्लीपी क्लासेज, आज का हमारा मॉस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक हम कवर करने जा रहे हैं टॉपिक है एंसियंट हिस्ट्री से, देखिए मैंने अपनी प्रेविएस वीडियो पर आपको बताया था वैदिक एज के बारे में वो हमारा खतम होता है 1500 BC तू, 1600 BC तक उसके बाद से हम स्टार्ट करेंगे कि हमारा जो देश है वो किस तरह से ड्वाइडिड था ठीक है तो आपके बिल्कुल वीडियो की स्क्रीम में आपको दिख रहा होगा इंडिया का जो उस टेम का मैप होता था कि हमारा जो भारत है वो 16 राजियो में ड्वाइडिड था उस टेम राजियो को कहा जाता था महा जनपत्स और सीटिस को कहा जाता था जनपत्स तो ये हमें पता होना चाहिए ठीक है तो मैप में हम देखते हैं कि वो किस तरह से रिप्रेजेंट करता है हमें उस टेम का जो मैप पंचाल, कोसला, माला, पार्टली बोद्र, अवंती, कांबोजा, तक्षिला, चलिए अब तक्षिला जो वर्ड है उसके बारे मैं आपको बताना चाहूँगा तक्षिला उस टेम की काफी popular university थी, यहाँ पर हमारे देश से नहीं, पागिस्तान से नहीं, दूर दूर से लोग पढ़ने आते थे, ठीक है, तो most popular university थी उस टेम की तक्षिला, और यह right now पागिस्तान का पाठ है तो मैं आपको बताता हूँ कि जो हमारा जो देश है, वो उस टेम किस तरह से divided था, देखी, यहाँ पर मैंने mention कर रखा है कि महाजनपत्स and उनकी capitals, जैसे कि अवंती है, अवंती की capital होती थी, उजयन, उजयन को जो आज की date में अगर आप देखो कि इसकी model location कहाँ पर है, विद्य परदेश और मालवा में, ठीक है, ऐसी ही जो आपका कुरू था, उसकी capital थी, इंद्राप्रस्त, और model location क्या है, मेरट and south east हर्याना, ऐसी वत्सा, वत्सा की capital है, वो है अपकी कोसंबी, और इसकी model location कहाँ पर है, अलावाद, तो यह आपको basically सभी महाजनपत्स और उन की capital पता होनी चीए, ठीक है, जैसे काशी काशी की capital के है, वाना नसी, एक most important है, हमारा partly पुत्र, यहाँ पर mention नहीं, मैं कर देता हूँ, मगत है, इसकी राजनी, partly पुत्र भी रही है, इसके उपर आज काफी चर्चा होगी, क्योंकि यही एक आपका important जनपत है, sorry, महा जनप है, जिसके बारे में हम पढ़ेंगे, तो partly पुत्र, इसकी रहाजनी होती थी, मगत की, चलिए, तो स्टार्ट करते हैं, देखी, सोला स्टेट्स हैं, लेकिन सोला स्टेट में आपका important one कों सा हो जाता है, मगत, मैं आपको एक चीज होर बताना चाहूँगा, जो आप में से ह काफी अच्छे से करेंगे हिंदी में, ठीक है, चलिए, स्टार्ट करते हैं, मगत जो एरिया था, उसमें कौन-कौन सी डाइनेस्टी का रूल रहा, और कब से कब तक रहा, कैसे, किस राजा ने उसका विस्तार किया, ठीक है, तो आपके बिलकुल सामने यहाँ पर एक डाइ यंका, फिर शिशुनाक, फिर नंद वंश, फिर मौर्या डाइनेस्टी है, ना, डाइनेस्टी को बिसिकली हिंदी में वंश कहा जाता है, तो गभराने की जुर्वात नहीं है, चलिए, एक देखी, यहाँ पर मैं शुरुवात करने से पहले आपको एक चीज बताना चाहू कि जो मगद है, मगद में सबसे पहले जो डाइनेस्टी रूल करती थी, वो इन में से कोई भी नहीं, वो डाइनेस्टी के बारे में कोशन नहीं पुचा जाता, लेकिन मैं फिर भी आपको बता देता हूँ, वो डाइनेस्टी थी, बृद्रत, मैं यहाँ पर स्पैलिंग मे जा थे और इन्होंने इसका स्थापना करी थी इनके बाद जो इनके पुत्र राजा बने उनका नाम था जरासंद जरासंद एक strongest टूलर थे ठीक है और अगर आपने महाभारत दा epic story देखी होगी तो उसमें दखाया गया था कि जो भीम थे उन्होंने जरासंद का कतल किया था ठीक है और जरसंद एक strongest टूलर थे ये भी आपको याद अतने है और जो ब्रिदर्ध डाइनेस्टी के लास्ट राजा थे उसके बारे में भी आपको पता होना चाहिए अगर गलती से SSE पूश ले तो ये question भी आपको clear होना चाहिए तो वो है रिपुंच ठीक है तो एक डाइनेस्टी हमने होर कर ली ब्रिदर्ध डाइनेस्टी चलिए हम आगे चलते हैं जो आज का हमारा main topic है देखी यहाँ पर आपको 4 डाइनेस्टी दिख रही हूँगी हरेंका डाइनेस्टी, शिशुनाग डाइनेस्टी, नंद डाइनेस्टी and Moria डाइनेस्ट अब हरेंका डाइनेस्टी के जो फाउंडर थे हैं इनका नाम था बिम्बी सार ठीक है बिम्बी सार ने हरेंका डाइनेस्टी की शुरुवात करी थी 544 BC में BC को इसा पुरुव भी कहा रहता है और ये आप देख रहे होंगे 544 BC से लेकर 492 BC कैसे आ गया मतब ये decreasing order में कैसे चला देखी इसके लिए आपको मेरी first video history की देखनी होगी यहाँ पर आपके सारे doubt clear हो जाएंगे कि BC को आप कैसे represent करते हो AD को आप कैसे represent करते हो got it चले आगे चलते हैं लग बग बिम्बी सार ने 52 years तक rule किया और ये हरेंका डाइनेस्टी के founder भी थे और इनकी जो राजधानी थी इनके टाइम में वो थी राज गिरहा या जिसको आप गिरिव राज भी बोल सकते हो ये बुदिस्ट को बहुत मांते थे मतलब बुदिस्ट कल्चर के follower थे बिम्बी सार और इन्हों ने जो अपना राजपाट है उसको कैसे बढ़ाया ये जानना आपके लिए बहुत जरूरी है देखे बिम्बी सार ने ही शुरुवात करी थी matrimonial alliances की अब matrimonial alliances क्या होते हैं मैं बता देता हूँ पहले मैं एक बार लिख देता हूँ आपके सामने matrimonial alliances और इसको हिंदी में कहा जाता है विवाह सब्दी ठीक है मतलब क्या होता है कि माल लिजे कि बिम्बी सार को एक एरिये से दूसरे एरिये में अपने राज्ये का विस्तार करना था जैसे कि हम बात करें कि कोशला का जो एरिया था उसमें अपने राज्ये का expand कैसे करा बिम्बी सार ने बिम्बी साहर ने उनकी बेटी के साथ विवाह कर लिया और विवाह करने के बाद उस राज्य को अपने राज्य से मिला लिया ठीके इसको कहा जाता है विवाह संदी Metriminal Alliances तो ये इसकी शुरुवात करी थी बिम्बी साहर ने Second इनकी जो वाइफ थी वो थी लिच्वी कुल की प्रिंसिस और इनका नाम था चैलेना और एक चीज मोस्ट इंपोर्टेंड है कि बिम्बी साहर न चीलेना के जो पुत्र थे वो अगले राजा बने जिनका नाम था अजात शत्रू ठीके ठर्ड वाइफ थी इनकी पंजाब की तो तीन वाइफ थी बिम्बी साहर की उसके बाद बात करते हैं अजात शत्रू के बारे में देखें अजात शत्रू जो थे उनको रियल फाउंडर ओफ हरेंका डाइनेस्टी भी कहा दाता है क्योंकि इनके टाइम में जो विस्तार है हरेंका का वो बहुत ही विशाल रूप से हुआ ठीके और जो अजात शत्रू थे इनको पिता का हत्यारे के रूप से भी जाना जाता है देखें अजात शत्रू पहले मानते थे जैनिजम को उसके बाद इनोंने फोलो किया बुद्धिजम को और बुद्धिजम की सच्चू के आगे इनोंने किया कि इनोंने अपने फादर का कतल किया है उस तैम के बाद इनको पिता के हत्यारे के रूप से भी जाना जाता है लेकिन ये एक अच्छे योदा थे इनोंने काफी हरेंका डैनेश्टी को का विस्तार किया था ठीक है उसके बाद एक चीज याद रखने वाली ये है कि जो मैंने आपको अपनी प्रिवेस वीडियोस में बताया था जब मैंने जैदीजम और बुद्धिजम का पार्ट कवर करा उसमें मैंने मैंने मेंचिन करा है स्पेशली तोर पे कि जो गोतम बुद्ध है उनकी दैत के बाद चार बहुत बड़ी मेटिंग होई जो जो फर्स्ट काउंसिल होई थी गोतम बुद्ध की दैत के बाद वो काउंसिल करवाय थी अजाजशत्रो ने ठीक है और वो कौन से लोगी थी 483 BC में यह आपको याद रखनी है और इनकी राजधानी कहाँ पर है राजगिरा ठीक है ची तो यह आपको याद रखनी है चलिए उसके बाद अजाज शत्रु के बाद इनके बेटे ने रूल करा इनके बेटे का नाम था उदयाईन या फिर उदया भादरा भी आप बोल सकते हो इन्होंने रूल कम सोला साल तक किया और उदया इन भी एक अच्छे रूलर थे इन्होंने अपनी राजधानी को शिफ्ट करा पाटली पुत्र पाटली पुत्राज की डेटेवे कहाँ पर है राजधानी पट्णा में ठीक है अगर आप पले आप दिया उस में आप के ताइम में हरिंका डैनेस्टी इसको राजधा को चरड़ा गोशित कर दिया और tweा और इन्होंने यहाँ पर हरिंका डैनेस्टी को खतंू करकर श cultivate करे शिशुदाख वंश शुरू हुआ शिशुनाग वंश उसफ्ट जो था वह काफी अच्छे से रूल कर रहा था और इनके जो नेक्स्ट किंग बने उनका नाम था काल असोका काल असोका भी काफी अच्छे रूलर थे इन्होंने जो अपनी राजधानी है उसको पाटली गुत्र बनाया और जो काल असोका हैं वो भी एक बुद्धिजम को फोलो करते थे काफी अच्छे से इन्होंने बुद्धिजम को फोलो किया और काल असोका के टाइम में बुद्धिस्ट की सेकिंड काउंसिल भी थी और ये काउंसिल होई थी 383 BC में लगबग 100 साल के बाद चलिए अब देखिए शिशुनाग डाइनेस्टी के बाद जो बहुत ही strongest डाइनेस्टी आई उसका नाम था नंद डाइनेस्टी नंद डाइनेस्टी की शुरवात करी थी महापनमानन ने महापनमानन एक strongest टूलर थे और इनसे पूरा का पूरा नोर्थ इंडिया डरता था क्योंकि ये काफी strongest टूलर थे आपने एक नाटक भी देखा होगा यहाँ पर मैं बात करना जाओंगा स्टार प्लस पे देखे जो नाटक होते हैं वो एक स्टॉरी लाइन का हिस्सा होता है लेकिन यहाँ पर जो हम पढ़ने जा रहे हैं वो एक factual information है ठीक है तो महापद्मानन्द एक strongest टूलर थे इनकी जो इन्होंने अपनी डाइनस्टी की शिर्वात करे थी 345 BC तो 329 BC तक मतलब ये राजा रहे थे महापद्मानन्द महापद्मानन्द के बाद इनके सबसे जो बड़े बेटे थे वो राजा बने धनानन्द सबसे बड़े बेटे थे टॉटल अगर पुत्रों की बात करें महापद्मानन्द की तो 9 पुत्र थे अच्छन में मैं स्वापन देखा था कि मैं पूरी दुनिया पर लक्षे लेकर चार रहा है कि मैं पूरी दुनिया को जीत जाओंगा ठीक है तो ईलेक्जेंडर बेसिकलि एक राजा का बेटा था इनके पिता का नाम थी फिलिप जो कि मैसी डुनिया की राजा थे इनकी दैथ के बाद अलेक्जेंडर वहां का राजा बना और अलेक्जेंडर ने एक निडने लिया कि अब मुझे पूरी दुनिया को जीतना है तो ये निकल चले अपने लक्षे की प्राप्ती के लिए ठीक है तो दीरे दीरे ये इंडिया के अगर मैं बनाओं यहाँ पर इंडिया का मैप तो इसको इंडिया का मैप मान लिजिएगा वैसे तो नहीं है ठीक है तो ये इस तरह से इंडिया को cover करते हुए आ रहे थे पागिसान अफगानिसान का पार्ट लगबग ये जीत चुके थे तो एलेक्जेंडर ने पागिसान और अफगानिसान का पार्ट जीत कर अपने एक सेना पती को वहाँ पर एक नुक्त कर दिया governor जिसका नाम था सेलकस निगेटर इसके बाद हम आगे पढ़ेंगे सेलकस निगेटर का क्या हुआ और सेलकस निगेटर के बारे में सारी detail information दिखिए जो ग्रेट अलेक्जेंडर था उसका जो अंतिम battle हुई वह हुई पंजाब के जगा है पौरस पौरस के राजा के साथ ग्रेट अलेक्जेंडर का युद हुआ इस युद को battle of हाइडरस पस या battle of जेलम के नाम से भी जाना जाता है क्योंकि ये युद हुआ था जेलम नदी के किनारे जो ग्रिक लोग उन्होंने kingdom वापस कर दिया था reason इसके लिए दो आते हैं एक तो जो उनकी सेना थी वो उन्होंने निदे ले लिया कि हम आगे नहीं जाएंगे क्योंकि काफी time हो गया था उनको अपने घर से चले हुए और उन्होंने बुला कि नहीं अब हमें अपने घर वापस जाना है homesick type feeling आगे थी उनको कि नहीं अब हमें यहां से लोट जाना है secondly जो porus था उसने काफी अच्छे से fight करी थी और काफी अच्छा challenge दिया था ऐलेक्जेंडर को इसकी सेना काफी कमजोर होगी थी porus kingdom जीतने के बाद और जो porus का राजा था इसका नम प्रशोतम कुरू या फिर porus के राजा से जाना जाता है और basically जो porus का राजा था हारने के बावजूद भी वो यहां वहीं पर खड़ा रहा और उसने बोला कि अगर आपको मेरा राजे चाहिए तो आपको मुझे मारना होगा तो ऐसी ढृट निष्टा देखते हुए जो porus का राजा था उसको वापिस राजपार दे दिया गया ऐलेक्जेंडर ऐलेक्जेंडर बहुत प्रभावित हुआ ठीक है और ग्रेट ऐलेक्जेंडर ने निदने किया यहां से वापिस आने का और यह भी आपको पताओना चाहिए ग्रेट ऐलेक्जेंडर कहां से वापिस हुआ था ब्यास नदी के किनारे से देखे एक रिजन हो रहे है हाँ पर जो ग्रेट ऐलेक्जेंडर के वापसी का एक रिजन हो रहे है ये दिद्धनानंद से डर गया था धनानंद इस टाइम राजा था महापदमा डाइनेस्टी से बना था ये लगबग बन गया था 329 BC में तो यहाँ पर जो ग्रेट अलेकजेंडर था वो डर गया था धनानंद से ठीक है तो ये इसलिए वापस हो गया और धनानंद वाके में ही एक strongest ruler था हाला कि धनानंद को हरा दिया गया था तीन साल ही राजा रहा ये लेकिन उस तैम काफी strongest ruler था इसके बारे में हम बढ़ेंगे कि धनानंद को किसने हराया और धनानंद के जो वंश था उसको खतम किसने किया तो एक point यहाँ पर mention है कि Great Alexander के गुरू का कह नाम है Aristotle तो यह आपको याद रखना है most important question है पूछ लिया जाता है और जो Great Alexander है उसकी death हो गई थी 33 साल की उमर में ही सिरफ बिमार हो गया था काफी यह जब जा रहा था अपने घर की और तो इराक के पास एक जगा है Babylon यहाँ पर इसकी due to illness death हो गई थी ठीक है तो काफी यह important question है कि इसकी death कहा होई थी Babylon में और Babylon area कहां पर आता था इराक में यह आपको पता होना चाहिए ठीक है जी तो बहुत छोटी से उमर में मर गया था सिकंदर या फिर बारे मैं आपको बताता हूँ एक short note story देखी क्या हुआ मोर्य वंश की स्थापना का mainly जो reason जाता है वो जाता है चानक्या के पास ठीक है चानक्या तक्षिला के एक अध्यापक कह सकते हो या फिर एक professor कह सकते हो तो वो एक professor थे तक्षिला इन्वेस्टी के और जब हमारे भारत पर किसी भारी हकूमत का कबजा होने जा रहा था मतलब ग्रिक के लोग आ रहे थे ग्रेट अलेक्जेंडर जब हमारे भारत की और चड़ाई कर रहा था तो चनक्या भाई सब जाते हैं नंदवंश के पास कि नंदवंश के सामने वो एक request करते हैं कि आप हमारे भारत को किसी फोरण के अधीन होने से बचा लीजिए लेकिन जो महापदमा नंदय वो एक एहंकारी राजा होते हैं तो वो चनक्या की बेज़ती करकर चनक्या को बाहर निकाल देते हैं तो चनक्या उसने प्रन लेते हैं कि यहां पर मैं सुल्जे हुए राजा को बठाऊंगा और ऐसे एहंकारी राजा की यहां पर कोई जगा नहीं है और सेकेंड डिजन क्या था कि जो धनानंद था बहुत ही ज़ादा क्रूर वादी था अत्यचारी था और यहां की जो परजा है वो बहुत ज़ादा पीडित थी धनानंद के राजपाट से तो धनानंद को हराने के लिए जो मेंली एक शडियंत रचा गया वो कैसे रचा गया चनक्या ने अपने एक शिश्य चंद्रगुप मौर्या को अवैद रूप से 327 बीसी में मगद में प्रिवेश करवा दिया ठीकें अब चंद्रगुप मौर्या भाईसम ने क्या करा 327 बीसी से लेकर चार साल तक लगबग 323 बीसी तक जो नंदवंश के खिलाफ थे उनको अपनी तरफ कर लिया और बहार से इनके जो गुरु थे चानक्या जी वो एक विशाल सिना का प्रभंद कर रहे थे और 323 बीसी में चंद्रगुप मौर्या वर्सिस धना नंद की बढ़ाई होई और यहां पर चंद्रगुप मौर्या विजे हुए और चंद्रगुप मौर्या ने नंदवंश का बिल्कुल सरवनाश कर दिया महा पन्मानंद और उनके नो बेटे इंक्लूडिंग धना नंद को मार दिया तो 323 विसी में ये बैटल कोन जिता चंद्रगुप मौर्या और मौर्या डाइनस्टी की शुरुवात हुई ठीके जी अब चंद्रगुप मौर्या जो थे उन्होंने थ्रोन कब हासिल किया था कब वो राजगद्धी पर बैठे थे तो बैटल हुई थी 323 में और चंद्रगुप को ग्रिक के लोग कहते थे सेंड्रुकोर्टर्स ठीके ये आपको याद रखना है चंद्रगुप एक स्टॉंगेस टूलर थे उन्होंने अपने अंपायर को काफी हद तक स्टैबलिश किया पूरे नोर्थ इंडिया में चंद्रगुप मोरे ने अपने अंपायर को स्टैबलिश करा और एक चीज़ यहाँ पर मैं मेंशन करना जाऊंगा चंद्रगुप मोरे काल में काफी हद तक सुधार आया था कि एक अच्छे राजा के रूप में चंद्रगुप मोरे को देखा जाता था ठीक है चंद्रगुप मोरे ने एक बैटल होर लड़ी वो बैटल थी 305 में और वो बैटल लड़ी सेलकस निगेटर के खिलाफ सेलकस निगेटर जैसे कि मैंने आपको यहाँ पर मेंशन करा था जब मैंने इंडिया का मैप बनाया था अपना अच्छी ड्राइंग में तो यहाँ मैंने मेंशन करा था जो पागिसान अफगानिसान वाला पार्ट है न यह बेसिकली सेलकस निगेटर के बास था सेलकस निगेटर कौन था यह वही था जिसको अलेक्जेंडर ने इस यहाँ का गोवर्नर ने उक्त करा था मतलब बेसिकली आप कह सकते हो ग्रेट अलेक्जेंटर जाता जाता अपने एक सीना पती को यहाँ का गोवर्नर बना गया था तो सेलकस निगेटर और चंद्रगुब मोर्या के बीच में बैटल होई साइट से डाउनलोड कर सकते हो स्लीपी क्लासिस जो हमारा S.S.C. का प्लेटफॉर्म रहेगा वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हो ठीक है तो यहाँ पर जो बैटल होई सेलकस निगेटर और चंद्रगुब मोर्या के बीच में अब सेलकस निगेटर ने अपनी डाउनलोड का विवाग जिसका नाम था हेलेना किसके साथ किया चंद्रगुब मोर्या के साथ तो यहाँ पर वेट्स लिग देते हैं ठीक है तो आपको याद रहेगा Helena Wets चंद्रगुब मोर्या और पिता जी का नाम क्या था? Helena की सेलकस निकेटर ये क्या हुआ था एक तरह का मेट्रिमरेल लैंसिस मेट्रिमरेल लैंसिस के बाद जो ससुर जी थे सेलकस निकेटर जी उन्होंने अपने दमाज जी को बहुत बड़े-बड़े एरिया गिफ्ट करे थे वो एरिया यहाँ पर मैं मेंशन कर रहा हूँ लिख दे रहा हूँ तो ये भी आप एरिया लिख लेना इन्पोर्टेंट है हैरात कंधार बालूची स्थान और काबल तो ये चार एरिया गिफ्ट करें सेलकस निगेटर ने अपने दमाज जी को ठीक है और दमाज जी का भी फर्स बनता था अपने ससुर जी को कुछ गिफ्ट करने का तो उन्होंने गिफ्ट करें 500 फाइटर एलिफंट तो यहाँ पर मेंशन होगा 500 फाइटर एलिफंट गिफ्ट करें ठीक है तो इस तरह से ये मेट्रिमिनल अलाइंसिस हुआ था ठीक है उसके बाद चंदरकुप मोरिया पहले तो चंदरकुप मोरिया भी जो बेसिकली जो थे एक अच्छे राजा के रूप में वर्क कर रहे थे लेकिन कुछ समय के बाद चंदरकुप मोरिया ने एक जैनिजम मोरिया के कहने पर जैनिजम को अपना लिया जैनिजम मोरिया का नाम था बद्रा बाहू यहाँ पर मैं में बद्रा बाहू बद्रा बाहू कौन थे एक जैनिजम मोरिया ठीक है उनके कहने पे चंद्रगुप मौरे ने जैनिजम को अपना लिया और चंद्रगुप मौरे ने सन्यास लेने का निन्ने किया ये लगबग बात है 298 BC की ये चले गए महसूर के पास एक जगा है स्रवन बैला गोला वहाँ पर जाकर इन्होंने धीरे-धीरे यहाँ पर म से मानते थे लोग एक शेवतांपर शेवतांबर होते है वाइट-्कलैड जो चिटेवस्त्र धारन करते है और एक होते हैं नहीं करते हैं और जए अपने strongest टूलर थे जितना इनको अपने father से मिला गया था empire उतना नहीं उससे भी ज़्यादा इन्होंने expand किया और एक tamil की text book है जिसका नाम है तारनात एंड संगम तारनात एंड संगम एक tamil की text book है उसमें mention है tamil text book मैं यहाँ पे लिख दे रहा हूँ इसमें mention है specially तोर पे कि जो बिंदु सार है उसने 16 states up to महसूर तक अपने राजपार्ट को बढ़ाया ठीक है और बिंदु सार के time में आप कह सकते हो कि पूरा का पूरा भारत बिंदु सार के कबजे में था entire इंडिया या इंडिया के सब continents पूरे के पूरे मौरे वंच के कबजे में आ गए थे और बिंदु सार भी जैनिजम को मानता था जैनिजम के एक sect था जिसको ये मानता था जीवी का sect ठेक है ये मैं mention कर रहा हूँ जीवी का sect बिल्कुल इसी तरह होता था कि आप दुनिया में क्या लेकर आए हो क्या लेकर जाओगे ये इस तरह की बातों को follow करते थे बिंदु सार जी और बिंदु सार sweet wine पीने के बहुत बड़े शुकीन थे तो इन्होंने एक अपने Syria के friend जिनका नाम था Anticus One Syria friend या Syria king जिनका नाम था Anticus One उनको request करी कि भाई साफ आप मेरे दरबार में wine, dried fix और एक philosopher को भेज दीजिए लेकिन यहाँ पर Anticus One ने बोला कि जो philosopher हैं वो हमारे law and legal के खिलाफ हैं ये तो नहीं हम बेज पाएंगे लेकिन हम wine और dried fix को भेज देंगे dried fix क्या होती है आपने खाया होगा या नहीं खाया तो आप नजदीकी के करियाना स्टोर में जाना उनको बोलना अंजीर या dried fix दिखा दीजिए तो आपको पता लग जाएगा कि exactly dried fix क्या होती है और कैसी दिखती है ये एक तरह का drive तूट गी है चलिए तो जो सीरिया के best friend थे एंटिक स्वान बिंदु सार के उन्होंने एक अपने ambassador को भी भीजा ambassador का नाम था डाइमकस ठीक है डाइमकस याद रखना एक डाइमकस आये थे बिंदु सार के empire में ये Greek ambassador या फिर आप सीरिया ambassador भी लिख सकते हो एक ही बात है आप बिंदु सार नहीं चाहता था कि उसका बेटा Ashoka राजा बने बिंदु सार क्यों नहीं चाहता था basically बिंदु सार चाहता था कि इसके जो बड़ा बेटा है वो राजा बने और Ashoka राजा ना बने Ashoka second number base का पुत्र था ठेक है जी तो बड़े बेटे का नाम था सुसीम और छोटे बेटे का नाम था अशोका तो सुसीम और अशोका को बिंदु सार ने एक विदरो को शांत करने के लिए भेजा और ये विदरो हुआ था तक्शिला में तो तक्षिला का गवर्ना नुक्त किया था अशोका को 273 BC में बिंदुसार ने और लगबग 4 सालों में अशोका ने एक बुक के कॉर्डिंग अपने जो भाईयों को मार दिया था जो इसकी रहा में आ रहे थे राजा नहीं बनने दे रहे थे ऐसा कहा जाता है कि अशोका ने अपने 99 ब्रदर्स को मारा राजपट पाने के लिए लेकि कई बुक्स में इसको गलत लिखा गया है कई बुक्स में इसको सही लिखा गया है लेकिन हम यहाँ पर मान के चलते हैं कि अशोका के इस 99 ब्रदर्स टू गेट दा था ठीक है अशोका को पिया दासी के नाम से भी जाना जाता था वो क्यों जाना जाता था देखिए ध्यान से सुनिए अब अशोका के बारे में मैं आपको काफी चीज़े एक्स्प्लेन करूंगा अशोका एक स्ट्रॉंगेस टूलर था जिसका सिरफ मकसद था कि मोरे वंश को काफी हद तक एक्स्पेंड करना ठीक है अशोका ने मोरे वंश का जो स्थापना है वो काफी विशाल पूर्वक तरीके से करी अगर हम इंडिया का आज की डेट में मैप जो आपका साउथन मोस्टिप पॉइंट में दो एरियास रह जाते हैं जो उस ताम के बहुत इंपॉर्टेंट एरिया थे छोला एंड पांडिया चोला एंड पांडिया सिरफ इस इन एरिया को छोड़कर अशोका ने पूरे इंडिया के उपर कबजा कर लिया था ठीक है औ कलिंग का यूद हुआ था 261 BC में ठीके जी कलिंग के यूद काफी भ्यंकर रहा क्योंकि यहाँ पर कलिंग का यूद जितने के बाद अशोका ने देखा कि जो इसके आसपास का जितना भी एरिया था जो यूद का मदान वहाँ पर लाशों के धेर लगे थे और एक कलिंग क का जो कलिंग था वो आज की डेड़ में उडिसा के आसपास का एरिया थेके थे तो वहाँ पर एक डीवर फ्लो करती थी जिसका नाम था दिया उस तो यहाँ पर जो अशोका था उसका हर्ट कर गया मतलब फरीदय परवर्तन हो गया उसने सोचा कि देखिए जो लडाही भी हासिल नहीं हुआ मेरे सामने कितने लोगों ने अपनी जान गुआ दी और कितने लोग बचारे बेघर हो गए ठीक है तो इस तरह से अशोका का हिद्दय प्रवर्तन हो गया और एक कुरूर वादी नेता सोरी राजा से अशोका एक मतलब culture status को उपना लिया physical equipment को छोड़कर culture equipation को उपना लिया मतलब लड़ाई जगड़ा बिलकुली छोड़ दिया ठिक है जैसे महात्मा गांदी जी आहिंसा को फोलो करते हुए कौन से धर्म को पनाया तो एक बुदिस्ट मौंग थे जिनका नाम था उपागुप्त उपागुप्त के कहने पे अशोका ने बुदिजम को फोलो किया और अपनी जीवन का लक्षे बना लिया कि अब मेरी जीवन का लक्षे सिरफ है बुदिजम को सप्रेड करना ठीक है और ये बुदिजम की जितनी भी साइट्स साइट्स है या आप देख सकते हो वहाँ पर मेंशन है या फिर जितनी भी बुक्स है जटाका टेल्स वहाँ पर मेंशन है कि जो बुदिजम का परचार सबसे ज़्यादा अशोका ने किया ठीक है अशोका के टाइम में बुद्धिजम की तीसरी काउंसिल भी होई थी दोसब चास बीसी में जब अशोका भाई साब 251 बीसी में सारी की सारी बुद्धिजम साइट्स घूम कर आए जैसे कि बुद्धिजम साइट्स कौन आठ आपको बताया है ठीके जी तो यहां पर जो अशोका था वो बेसिकली फिजिकल एक्विशन को छोड़ चुका था और कल्चर एक्विशन को अपना रहा था ठीके जी तो यहां पर मैं एक चीज होरा आपको मेंशन करना चाहूंगा टाइम टाइम पर यह अपने अंपा था कि जाइए आप बुद्धिस्म का परचार कीजिए और जब थर्ड बुद्धिस्ट काउंसिल होई और उसके बाद इसने अपने बेटा और बेटी को भी धमा मंतराज की न्युक्ति में शामिल गिया बेटी का नाम था संग मित्रा बेटे का नाम था महिंद्रा तो इन दो सब्सक्राइए प्यार बड़ों के साथ अच्छा विवार उनकी रिस्पेक्ट तो इस तरह से बतला बिल्कुल ही फिजिकल एक्यूपेशन को छोड़कर कल्चर एक्यूपेशन की तरफ मूव हो चुका है अशोका अब एक बात बताइए कि अशोका फिजिकल एक्यूपेश और डैट ताम्मीन रिजन कि अशोका का जो राजपाट था वो क्रमबल्ड कर गया था और धीरे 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 श्रिंक होता जा रहा था एकनॉमिकल कोई सोर्स बचा नहीं था पैसे का और अशोका बुद्धिजम को सप्रेड करने में स्टूप बनवाने में इंक्रिप्शन करने में हच से जादा खर्चा कर रहा था तो इस वज़ी से अशोका का जो अमपैर है वो बिलकुल आगर हम कहें कि क्रमबल्ड कर गया था ठेके कही नगा जो इनके बेटे हैं कुणाला वो वैस्टन पार्ट पर राजपार्ट करने लगे और जो इनके सन इजो इनके पोते थे उनका नाम था दश्रत तो दश्रत बेसिकली इस्टन पार्ट पर राजपार्ट करने लगे एक जंग भी हुई थी दश्रत वर्सेस कुनाला तो इन जंग के बीच में जो अमपैर था वो डुवाइड हो गया अब जो कुनाला था वो ज्यादा लंबे समय तक अपना अमपैर नहीं चला पाए लेकिन दश्रत ने काफी लंबे समय तक अपना अमपैर चलाया उसके बाद भी कुछ राज़ा है लेकिन ये राजपार्ट ज्यादा strongest नहीं था जैसे चंदगो मौर्या, बिंदुसार और अशोका के टाइम में था और इसी वज़े से इतने बुरे दिन आ गए इनके मैं यहाँ पर mention करता हूँ कि 185 BC में 232 BC से लेकि 185 BC तक इनका जो राजपार्ट था वो सिरफ एक चल रहा था लेकिन एक strongest वे में नहीं था, ठीक है तो 185 BC में इतने बुरे दिन आगे जो अंतिम राजा था ना मौरे डाइनस्टी का जिसका नाम था बृद्रत, बृद्रत को उसी के ही सेनापती ने मार दिया, उसका नाम था पुश्य मित्रा सुंगा पुश्य मित्रा सुंगा ने अपने ही राजा बृद्रत को मार के मौरे वंश को खतम किया और पुश्य मित्रा ने अपने ही डाइनस्टी का अपने ही वंश का उदे करा जिसका नाम है सुंग डाइनस्टी ठीक है तो ये कुछ एक पॉइंट थे जो मैंने आपको बताए जो काफी इंपोर्टेंट आपके पेपर पॉइंट ओव व्यू से यहाँ पर मैं दो चीज़े और बताना चाहूंगा आपको देखें मोर्यकाल में एक चीज बहुत अच्छी थी जो इनकी एकनॉमी थी या फिर जो जैसे यह एड्मिस्टेशन संभालते थे वो था बिल्कुल सेंट्रलाइस्ट एड्मिस्टेशन जैसे मैं आज की बात करू निरेंदर मोदी जी हमारे देश के परधान मंत्री हैं हमा हमारे देश में आपको लगता है कि सेंटरलाइस्ट एक गौ़र्णन है नहीं हमारे देश की गौ़र्णन है डी सेंटरलाइस्ट गौ़र्णन जैसे कि मैं गया एक और आपको समझा भी लीडर से उन्होंने उनको स्पोर्ट करा या फिर राहूल गांदी जी नहीं गिया तो यह एक तरह की एकनोमी होती है decentralized लेकिन जो मॉर्यास थे उनके टाइम में centralized economy थी मतलब जैसा राजा ने बोल दिया जहां-जहां इनका राजपार्था वैसा ही decision फोलो किया जाता था ठीके और हमें सबसे ज़्यादा जानकारी कहां से मिलती है मॉर्यामपायर की first one कोटलय के द्वारा एक book लिकी थी अर्च शास्त्रा यह third best पर है उसके बाद एसा राजा था जो अपनी प्रजा के साथ direct inscription के थ्रू वारता लाप करता था ठीके यह point बहुत important है और एक point मैं आपको बताना भूल गया आपने सोचा होगा कि यह Indica और Megasthenesis कहां से आगे आप सुनिए जब Selkos Negator और चंद्रगुप मोरय का यूद हुआ था थोड़ा सा मैं recap करूँगा यहाँ पर चंद्रगुप मोरय का यूद हुआ था तो आपको शाहिद याद होगा matrimonial alliances हुआ था मैंने अभी आपको पिछे बिताया तो matrimonial alliances के बाद Selkos Negator ने अपना एक राजदूत बना कर भीजा था चंद्रगुप मोरय के empire में वो राजदूत का नाम है Megasthenesis Megasthenesis ने चंद्रगुप मोरय के बारे में एक बुक में वर्नन किया था उस बुक का नाम है Indica Right now ये बुक हमारे पास available नहीं है ये बुक की जानकरी हमें इस तरह से मिली ये बुक हमें fragments की तोर पे मिली है fragments बोले तो तुकडों में available है पूरी तरह से ये बुक हमें नहीं मिली ठीक है Thank you guys आज का लेचर हमारा था चंद्रगुप मोरय के बारे में और next लेचर होगा गुप्त अमपायर के बारे में ठीक है Thank you class